देखें 50 ओवर्स वर्ल्ड कप के लिए जिस तरह इंडिया ने दो साल पहले तैयारी शुरू की थी तो इसलिए इंडिया ने अब अपनी टी ट्वेंटी की तैयारी भी शुरू कर दी है। यूएस के अंदर जो होना है, पाकिस्तान भी तैयारियां शुरू कर रहा है, न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी मैचेस हैं कि पीएसएल के अलावा सिर्फ एक लीग जो है वो आप खेल सकते हैं, इसके अलावा आप लीग नहीं खेल सकते। तो Imad Wasim की रिटायरमेंट भी एक अहम हवा बनाया हुआ है। हेलो एवरीवन, Abbas Shabbir आपसे मुखातिब है। क्रिकेट के हवाले से कुछ चंद अहम ख़बरें आपके सामने रखनी है। आपके व्यूज़ चाहता हूँ, आपके कमेंट्स चाहता हूँ कि आप लोग क्या सोचते हैं। इंडिया इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ खेल रहा है, साउथ अफ्रीका के ख़िलाफ़ आगे सीरीज़ है, पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया जा रहा है, न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ टी ट्वेंटी मैचेस हैं, आईपीएल भी शुरू होने वाला है, इधर पीएसएल की गहमा गहमी भी शुरू हो जाएगी। तो अहम चीज़ें हैं जो आपके साथ डिस्कस करनी है। सबसे पहले Imad Wasim जो इस वक्त सोशल मीडिया की जीनत बने हुए हैं, सोशल मीडिया पर एक हंगामा बरपा हुआ हुआ है कि PCB ने Imad Wasim से रिटायरमेंट ले ली है, PCB ने Imad Wasim को लिफ्ट नहीं करवाई। भाई लिफ्ट किस तरह करवाएं? आप पहले डोमेस्टिक क्रिकेट खेलें, उसके बाद पाकिस्तान सर्किट के अंदर आएँ, पाकिस्तान की इंटरनेशनल क्रिकेट खेलें। आप इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेलेंगे और सिर्फ लीग क्रिकेट खेलेंगे, पैसा कमाते रहेंगे तो पाकिस्तान के लिए तो आप नहीं खेल सकते। और क्रिकेट बोर्ड ने अब एक एसओपी बना लिया है, जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट भी क्रिकेट बोर्ड ने खिलाड़ियों के दिए थे, उसमें ये बड़ा कैटेगोरिकली लिखा गया था कि दो लीग्स प्लेयर खेल सकता है। इंजमामुल हक, आपको याद है जब इंडक्ट हुए थे वर्ल्ड कप से पहले, तो इंजमामुल हक ने एक रोना डाल दिया था कि ये इख्तियारात मेरे पास होने चाहिए, मैं खिलाड़ियों को एनओसी दूंगा जहां पर खिलाड़ियों ने क्रिकेट खेलनी है, टी ट्वेंटी खेलनी है, लीग खेलनी है। तो वो इख्तियारात भी इंजमामुल हक को दे दिए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इंजमाम ज़्यादा देर क्रिकेट बोर्ड के साथ नहीं रह सके। अपनी कुछ ऐसी गलतियाँ कोताहियाँ उनकी अपनी थी, खुद ही उन्होंने इंक्वायरी शुरू होने से पहले ही इस्तीफ़ा दे दिया, अपने आप को कह दिया कि जी मैं तो क्रिकेट बोर्ड से फारिग हो रहा हूँ, मैंने क्रिकेट बोर्ड अगर ये मुझे क्लियर भी कर दें तो मैं ज्वाइन नहीं करूँगा। तो ये कहने का मतलब है कि इंजमामुल हक के पास ये इख्तियारात थे। उसके बाद सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में बड़ा क्लियर था, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर हमेशा से ये देखा जा रहा है कि खिलाड़ी बहुत ज़्यादा एक्सेसिव लीग्स खेल रहे हैं। कनाडा से खिलाड़ी उतरता है, चढ़ता है तो श्रीलंका पहुंच जाता है, श्रीलंका से चढ़ता है दुबई पहुंच जाता है, दुबई से पहुंचता है किसी और मुल्क पहुंच जाता है, यहाँ पर पीएसएल खेलता नहीं है तो कश्मीर लीग शुरू हो जाती है। तो बहुत सारी इतनी लीग्स हैं जहाँ पर सिर्फ पैसों के चक्कर में, ठीक है पैसा कमाना हर किसी का हिस्सा है, हर किसी का राइट है, लेकिन ये जो क्रिकेटर्स होते हैं ये अपने मुल्क की प्रॉपर्टी होते हैं, अपने बोर्ड की प्रॉपर्टीज़ होते हैं। बोर्ड इस पर इन्वेस्ट करता है, खिलाड़ियों को बनाता है, और जब खिलाड़ी बन जाते हैं तो आप निकल जाते हैं लीग्स की तरफ, तो ये भी बड़ी ज़्यादती है। और क्रिकेट बोर्ड ने जो अपने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दिए थे उसमें ये बड़ा वाज़ेह तौर पर लिखा है कि पीएसएल के अलावा सिर्फ एक लीग जो है वो आप खेल सकते हैं, इसके अलावा आप लीग नहीं खेल सकते। तो Imad Wasim की रिटायरमेंट भी एक अहम हवा बनाया हुआ है। Imad Wasim को इतना बड़ा प्लेयर नहीं है कि लोगों ने अहम हवा बनाया कि Imad Wasim Pakistan Cricket में नहीं होगा तो पाकिस्तान की क्रिकेट बैठ जाएगी। हाँ, Imad Wasim ने पाकिस्तान के लिए बड़ा अच्छा सर्व किया है, और Imad Wasim टाइप के जो क्रिकेटर्स हैं वो अभी लीग क्रिकेट के लिए हैं, वो इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए नहीं। इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए आपको फिट नौजवान खिलाड़ी चाहिए जिसकी रिस्ट के अंदर भी जान हो। अब Imad Wasim के बारे में मैं और कुछ नहीं कहना चाहता, लेकिन Imad Wasim के हवाले से ये ये जो तासुर दिया जा रहा है कि पता नहीं कोई खींच लिया है, कहीं पे बिठा लिया है उसको, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। उन्होंने अपनी मर्ज़ी से रिटायरमेंट ली है, एक पूरा उन्होंने एक नोट लिखा है और उन्होंने इस चीज़ को महसूस किया है कि अब शायद पाकिस्तान की इंटरनेशनल क्रिकेट में उनकी जगह नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान की जो क्रिकेट रिक्वायर कर रही है प्लेयर से कि प्लेयर पहले डोमेस्टिक क्रिकेट के अंदर परफॉर्म करे। मैं आपको एक मिसाल देता हूं कि सरफराज अहमद आप देखें, साइम अयूब आप देखें, और बहुत सारे क्रिकेटर्स इस वक्त पाकिस्तान की डोमेस्टिक क्रिकेट खेल रहे हैं और कई अरसा सीनियर प्लेयर हैं सरफराज अहमद, उसके बावजूद उन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट खेली है, डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा परफॉर्म किया है और आज वो वापस आए हैं पाकिस्तान टीम की टेस्ट टीम के अंदर। और उस दिन एक मौका था जहाँ पे मुझे बड़ी खुशी हुई कि हफीज़ ने, बहुत सारे लोग बैठे थे, पूरी टीम बैठी हुई थी, मैं भी वहाँ पर मौजूद था। हफीज़ ने चेयरमैन मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ के सामने जब तमाम प्लेयर्स का इंट्रोडक्शन करवाया, जिसमें बाबर आज़म के हवाले से बहुत अच्छी बातें की, बाबर आज़म ने बड़ा अपना तज्ज़िया दिया, फिर शान मसूद थे और भी रिजवान थे, सईद अजमल बैठे हुए थे, उमर गुल बैठे हुए थे, सारे क्रिकेटर्स बैठे थे। तो मुझे बड़ी खुशी हुई जिस तरीके से मोहम्मद हफीज़ ने सरफराज अहमद का हौसला बढ़ाया और एक रियलिटी बेस्ड बात की कि सरफराज एक सीनियर प्लेयर है और बीइंग अ सीनियर प्लेयर सरफराज ने ये साबित किया है कि वो डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छा परफॉर्म किया और सीनियर टीम के अंदर आए। तो इसलिए डोमेस्टिक क्रिकेट अब एक लाइन ड्रॉ कर दी गई है पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के लिए कि आप पहले डोमेस्टिक के अंदर परफॉर्म करें और फिर आप पाकिस्तान की इंटरनेशनल टीम का हिस्सा बने। ये सिर्फ लीग बीस ओवर की लीग खेल ली, पाँच रन पाँच ओवर खेल लिए, पचास रन बना दिए, चालीस रन बना दिए, नहीं, ऐसा नहीं होगा। आप पहले डोमेस्टिक में आए और डोमेस्टिक में परफॉर्म करने के बाद आप इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना कदम रखें। दोबारा से अगर आपने कम बैक करना है तो आप ये बैठ टीवी के ऊपर बैठ के आप कहें कि जी मैं तो फुल फॉर्म के अंदर हूँ, मैं तो इतने रन कर सकता हूँ, ऐसा नहीं होगा। टीवी के ऊपर बैठ कर कैमरे के सामने तो हर बंदा कह देता है कि मैं छक्का भी मार लूँगा, मैं बीस रन बना लूँगा, मैं तीस रन बना लूँगा, लेकिन असल आपको परफॉर्म करना है और परफॉर्मेंस का रास्ता वही है कि डोमेस्टिक क्रिकेट में जाएँ, डोमेस्टिक क्रिकेट में परफॉर्म करें और पाकिस्तान की नुमाइंदगी करें। तो Imad Wasim का मसला कोई इतना नहीं है, हमें सोशल मीडिया पे कुछ ट्रॉलर जो हैं वो हैं अपनी मर्ज़ी की ट्वीट्स कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर अपनी मर्ज़ी की बातें कर रहे हैं, पता नहीं Imad Wasim को क्या इमरान खान बना दिया, जावेद मियांदाद बना दिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। Imad Wasim जितनी उसकी क्रिकेट थी उसने बड़ी अच्छी क्रिकेट खेली और अब आगे नौजवानों को मौका मिलना है, वो क्रिकेट खेलें और वो अपना पाकिस्तान के लिए अपना नाम रोशन करें, क्योंकि उनके पास ताकत भी है, उनके पास रिस्क भी है और एक अच्छा मौका भी है पाकिस्तान के लिए परफॉर्म करने का, क्योंकि अभी पाकिस्तान की टी ट्वेंटी क्रिकेट बहुत ज़्यादा है, यूएस का वर्ल्ड कप है, उस तक पाकिस्तान को सिर्फ टी ट्वेंटी क्रिकेट खेलनी है और टेस्ट क्रिकेट खेलनी है। तो इसलिए Imad Wasim ने अगर कम बैक करना है, दोबारा टीम में आना है तो डोमेस्टिक के अंदर थोड़ा सा परफॉर्म करें। ये श्रीलंका छोटी छोटी विकटों के ऊपर, ये छोटे छोटे ग्राउंड्स के ऊपर, बैटिंग विकेट्स के ऊपर ये स्कोर करके बल्ले लहरा के ये ना समझें कि हम पाकिस्तान टीम के अंदर आना चाहते हैं। पाकिस्तान टीम के लिए आने के लिए आपके लिए एक क्राइटेरिया सेट कर दिया गया, उस क्राइटेरिया पर अमल करें और ये टीवी के ऊपर टॉक शो के ऊपर बैठ कर हीरो बनने की इतनी कोशिश ना करें। देखें 50 ओवर्स वर्ल्ड कप के लिए जिस तरह इंडिया ने दो साल पहले तैयारी शुरू की थी, तो इसलिए इंडिया ने अब अपनी टी ट्वेंटी की तैयारी भी शुरू कर दी है। यूएस के अंदर जो होना है, पाकिस्तान भी तैयारियां शुरू कर रहा है, न्यूजीलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी मैचेस हैं। लेकिन इंडिया फिर इस तरह लग रहा है कि इंडिया के जो प्लेयर्स हैं वो मैं पढ़ रहा था अभी जो ई एस पी एन का स्कोर बोर्ड है जिसमें जायसवाल हैं, गेटवर्ड हैं, ईशान किशन है। गेटवर्ड तो चेन्नई सुपर किंग में थे, धोनी के बड़े फेवरेट प्लेयर थे। जायसवाल ये भी बड़ा अच्छा प्लेयर था टी ट्वेंटी का, पिछले वर्ल्ड कप से पहले कोई इतना अच्छा प्लेयर परफॉर्म नहीं कर सके, अपनी जगह नहीं बना सके। फिर ईशान किशन थे, वो भी जगह नहीं बना सके अपनी। लेकिन दोबारा से आप उनका अगर आप देखें उनका स्कोर कार्ड, तो मैं तो बड़ा खुश हुआ कि 53, 58, 52 दोबारा से ये अब टी ट्वेंटी की प्रैक्टिस इन्होंने शुरू कर दी है और दोबारा से ये अब मुझे लगता है कि ये प्लेयर्स होंगे जो टी ट्वेंटी में अब इंडिया की नुमाइंदगी करेंगे। तो बड़ा ज़बरदस्त इंडिया ने जिस तरह 50 ओवर्स वर्ल्ड कप की तैयारी की थी, इसी तरह टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की भी तैयारी शुरू कर दी है। ऑस्ट्रेलिया भी तैयारी कर रहा है, पाकिस्तान भी तैयारी कर रहा है और अब हर हर मुल्क अपने तौर पर तैयारी कर रहा है। पाकिस्तान की तैयारी इसलिए मैं बेहतर समझता हूँ कि पाकिस्तान ने गोरे कोचेस से जान छुड़ाया है, वो जो ईस्ट इंडिया कंपनी पाकिस्तान में बनी हुई थी उससे जान छूटी है हमारी। हफीज़, उमर गुल, सईद अजमल अपने कोचेज़ आए हैं, कम अज़ कम एक कम्युनिकेशन गैप ख़त्म होगा, खिलाड़ियों का मोराल अप होगा, खिलाड़ी थोड़े से अपने कोचेस के तो थोड़े से कंफर्टेबल होते हैं। जिस तरह इंडिया की टीम है, इंडिया के जो प्लेयर्स हैं वो अपने कोचेस के साथ बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल हैं, तो इसलिए पाकिस्तान ने भी ये काम शुरू किया है। इंडिया ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है, आगे साउथ अफ्रीका के साथ सीरीज़ है, तो आईपीएल भी आने वाला है, पीएसएल भी आने वाला है, हंगामा खेज क्रिकेट ही क्रिकेट है आगे जून तक, कोई दिन मेरा ख्याल है खाली नहीं है, किसी दिन इंडिया का मैच है, किसी दिन अफ्रीका का, किसी दिन ऑस्ट्रेलिया का, किसी दिन इंग्लैंड का। तो ये बड़ी एक्साइटमेंट है क्रिकेट के अंदर, बड़ी एक्साइटिंग अभी आइंदा आने वाले दिनों के अंदर बड़ी चीज़ें आपको नज़र आएंगी, आपके साथ बिल्कुल वो भी शेयर करेंगे। इमरान खान के हवाले से, इमरान खान वर्ल्ड के सबसे बेस्ट क्रिकेटर रहे हैं, सबसे बेस्ट कैप्टन रहे हैं, 92 का वर्ल्ड कप भी जीता। अभी इंडिया के अंदर तमाम जो वर्ल्ड कप के विनर्स कैप्टन थे उनको बुलाया गया था, लेकिन इमरान खान अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से वो नहीं आ सके, वो जेल के अंदर है। अभी ऑस्ट्रेलिया जो हुकूमत है उन्होंने ऑस्ट्रेलियन हाई कमीशन के तवस्सुत से एक लेटर भी लिखा है कि भाई नेवर एंडिंग एक इमरान खान हमेशा से सही स्ट्रॉन्ग क्रिकेट खेलते थे, भरपूर एग्रेसिव क्रिकेट खेलते थे, तो अब उन्होंने शुक्रिया का अदा किया है और कहा है कि ये जो वर्ल्ड कप हमारा है, ये हम हमारी जीत इनके नाम के ऊपर करते हैं। और इनविटेशन भी दी ऑस्ट्रेलिया आने के लिए, लेकिन इमरान खान बदकिस्मती से अभी ऑस्ट्रेलिया नहीं जा सकते, इंडिया भी नहीं जा सके। तो क्रिकेट लेजेंड्स को इस तरह प्रेस किया जा रहा है पूरी दुनिया में। इमरान खान नहीं भी थे तो अभी वर्ल्ड कप के अंदर मैं इंडिया में था तो कमेंटेटर्स हर एक डेढ़ घंटे बाद कोई भी ऐसा रिकॉर्ड वनडे का आता था तो उधर इमरान खान का जिक्र शुरू हो जाता था। तो Imran Khan is a was a big cricketer और इमरान खान का नाम जो है वो क्रिकेट में जब तक क्रिकेट है इमरान खान का नाम हमेशा इसी तरह ही रहेगा। इमरान खान को लोग इनवाइट करते रहेंगे। इमरान खान मुख्तलिफ इंग्लिश ऑस्ट्रेलियन अखबार के लिए भी कुछ अरसे पहले शेयरिंग किया करते थे, अपने आर्टिकल्स वगैरह उनको दिया करते थे। तो इमरान खान का ऑस्ट्रेलिया समेत पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है, लेकिन बदकिस्मती से अभी इमरान खान ऑस्ट्रेलिया नहीं जा सकते। आईपीएल चल रहा है, पीएसएल चल रहा है। Pakistan Cricket Team ने यहाँ पर Islamabad में, रावलपिंडी में बड़ी तैयारी की है कि ऑस्ट्रेलिया के ख़िलाफ़ टेस्ट सीरीज़ में वो कामयाबी हासिल करें। मार्बल स्लैब्स के ऊपर हमारे प्लेयर्स को प्रैक्टिस करवाई गई हैं कि ऑस्ट्रेलिया की तेज़ विकटों पर किस तरीके से, बाउंसी विकटों के ऊपर किस तरीके से खेलना है, किस तरह बॉल को छोड़ना है, किस तरह बॉल को कैरी करना है। तो बहुत अच्छी तैयारियां हैं। चार दिन का यहाँ पर कैंप लगा। होप्स हो कि पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के अंदर, लेकिन इस ऐसी कोई तारीख मिलती नहीं है कि ऑस्ट्रेलिया में आप ऑस्ट्रेलिया को जाकर हराएं, लेकिन फिर भी पाकिस्तान टीम एक नए जज्बे के साथ, एक नए कोचिंग स्टाफ के साथ जारी है ऑस्ट्रेलिया, कोशिश करेगी कि वहाँ पर कामयाबी समेटे। फिर आगे न्यूजीलैंड की टी ट्वेंटी सीरीज़ है, उसमें भी पाकिस्तान टी ट्वेंटी और वनडे की तो अच्छी टीम है, और जो हमारे पास लॉट है शाहीन शाह अफरीदी की कप्तानी में वो अच्छा परफॉर्म करेगा, बाबर आजम की सपोर्ट है और जो प्लेयर्स हैं उनकी एक अच्छी सपोर्ट होगी। तो एक अच्छी एक्साइटिंग क्रिकेट आपको आइंदा आने वाले दिनों में देखने को मिलेगी। तीन चार अहम इशूज़ थे जिस पर आपसे बात करना बहुत ज़रूरी था। Abbas Shabbir को इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह निगहबान।